नमस्कार मैं कोपल हालन स्वागत करती हूँ आपका सी लॉड न्यूजी भारत की ओट से नौ मार्च को गलती से पाकिस्तान के छेटर में जाकिरी मिसाइल के मुद्धे पर रक्षामत्री राजना सिंग ने मंगलवार को संसद में बयान दिया ये घठना इंस्ट्रक्षन के दौरान अन्जाने में हुई मिसाइल की रिलीज से सम्दिच मिसाइल यूनिट के रुटीन मैंटिन्स और इंस्ट्रक्षन के दौरान साम को लगवक साथ बजे दुर्भत नहएं एक मिसाइल रिलीज होए बाद में ग्यात हुआ कि यह मिसाइल पाकिस्तान के शत्र में जाकर किरी यह धटना खेट जनक है परंट यह राहत की बात है कि इस धुरगतना से किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ है तबापती मौदे मैं सदन को तूचिक करना चाहता हूँ कि सरकार में इस धुरगतना को बहुती संभीरता पुर्वक लिया है और इसके लिए ओप्चारिक उचस्तरी याट के आदेश भी दे दिये गए है कथित दुरगतना का सठीक कारण याट के बाद ही पता चल पाए है मैं यह भी कहना चाहूँगा कि इस घटना के संदर्म में आपरेशंस, मैंटिनेंस तथा इंस्ट्रक्शन के लिए स्टेंडर्ड आपरेटिंग प्रसुजोर्स की समिच्छा भी की जा रही है हम अपने वेबन सिस्टम की सेफ्टी और सेक्योर्टी को सर्वच प्राथ्विक्ता देते हैं इस संबंध में यदि किसी भी प्रकार की खामी पाई आती है उसे दुरंत दूर किया जाएगा मैं सदन को आस्वस करना शाहता हूं कि हमारा मिसाई सिस्टम अक्यंत सुरक्षित और भरोसे मन्द है इसके आलावा हमारे सेफ्टी प्रसीजोर्स और प्रोटोकॉल्स कुछ अस्तरी है और समय समय पर इसकी समिक्षा भी की जाती है हमारी आर्म फोर्सेस वेल ट्रेंड यर्म डिसिप्लिंड है और इस प्रकार के सिस्टम को हैंडल करने का अच्छा अंभो भी रखती है मिसाई कटना को लेकर अमेरिका की भी प्रतिक्रिया सामने आई है अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता निट प्राइस ने सोमवार को मीडिया से बाचीत के तौरान कहा की जिसे की आप हमारे भारतिय सहियोंगे उससे भी सुना है कि इस बात के कोई संकेत नहीं है कि ये धुरगटना के लावा कुछ और था किसी अनजानकारी के लिए हम आपसे भारतिय रक्षा मंतराले से संपर करने को कहेंगे उन्होंने 9 मार्च को एक बयान जारी किया था जिसमें विस्तार में बताया गया है कि वास्तव में क्या हुआ था हम उससे अलग कुछ नहीं कहना चाहते इससे पहले नई दिली में भारत के रक्षा मंतराले ने कहा कि सरकार ने इस घटना को गंबीरता से लिया है और इसमें एक कोर्ट ओफ इंक्वैरी का आदेश दिया गया है तो वहीं पाकिस्तान के प्रिदान मंतरी इमरान खान ने मिसाइल खटना पे एक रैली के दौरान ये कहा कि यदि पाकिस्तान चाहता तो कुछ और कर सकता था लेकिन उसने इस मामले को अच्छे से संभाला इमरान खान पंजाब रांद के हमसाबाद में एक रैली को संबोधित करते हुए पाकिस्तान ने बड़े अच्छे से इसका जवाब दे अलाकि हम कुछ और भी कर सकते थी इस कबर में फिलहाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए चुड़े रहें सी लॉट न्यूस के साथ धन्यवाद